श्रद्धा मूर्ति देवियाँ। सदगुरु कबीर ने बीजक के रमणी प्रकरण में एक रमणी कही है, माटिक कोट पसान को ताला, सोईक बन सोई रखवाला, सोबन देखत जीव डेराना, ब्राह्मण वैष्णव एक जाना। ज्यों किसान किसानी करी, उपजय खेत बीज नहीं परी। छाड़ देह नर झेली के झेला, बूढ़े दो गुरु और चेला। तीसर बूढ़े पारथ भाई, जिन बन डाहे दवा लगाई। भूख भूख कुकुर मर गयो, काजन एक सियार से भयो। मूस बिलाई एक संग, कहु कैसे रही जाए। अचरज एक देखो हो संतो, हस्ती सिंह ही खाए। माटिक कोट पशान को ताला, मिट्टी के किले में पत्थर का ताला लगा हुआ है। ये मिट्टी का किला क्या है, पत्थर का ताला क्या है? मिट्टी के किले में पत्थर का ताला लगा है, इतने कह देने मात्र से कुछ समझ में बात नहीं आएगी। सदगुरु कबीर की ये विशेषता रही है, जिसका वे वर्णन करना चाहते हैं, जिस बात को कहना चाहते हैं, उसका नाम नहीं लेते, केवल उदाहरण वे दे देते हैं और उदाहरण समझ करके ही ये पता चल जाता है कि साहब कहना क्या चाहते हैं। माटी कोट, मिट्टी का किला। वो मिट्टी का किला क्या है? हमारा ये शरीर, यह जड़ तत्वों से निर्मित है। सबका शरीर, अमुक का शरीर जड़ तत्वों से निर्मित है, अमुक का नहीं है, ऐसा नहीं है। शरीर जड़ तत्वों से निर्मित और एक दिन इसे इन्हीं जड़ तत्वों में मिल जाना है। कितने लोग कहते हैं अमुक का शरीर, अमुक का शरीर जड़ तत्वों से नहीं बना, उनका शरीर दिव्य शरीर था, अलौकिक था। तो यह केवल कहने की बात है, एक श्रद्धा की बात है।
नाम चाहे जिनका ले लें, जिन्हें भगवान कहते हैं, भगवती कहते हैं, परमात्मा कहते हैं, सदगुरु कहते हैं, कोई भी हो, शरीर सबका एक समान जड़ तत्वों से निर्मित होता है। किसी का शरीर दिव्य नहीं होता। जब किसी के प्रति हमारी भावना बहुत ज़्यादा हो जाती है, तब उसके बारे में हम तथ्य को स्वीकार नहीं करना चाहते और तमाम प्रकार की महिमाएँ बढ़ा बढ़ा कर, बढ़ा बढ़ा करके कहने लग जाते हैं। और महिमा जितनी बढ़ती चली जाती है, सत्य उतना दबता चला जाता है। और दुनिया के नाना मत पंथों के अनुयायियों ने, भक्तों ने यही किया है। सब यही कहते हैं कि हमारा जो गुरु है, हमारा जो मूल पुरुष है, हमारे जो भगवान हैं, उनका शरीर पंचभौतिक नहीं था, जड़ तत्वों से नहीं बना था, अलौकिक था, दिव्य था। और यहाँ तक कहते हैं वे माँ के गर्भ से पैदा ही नहीं हुए, लेकिन धरती पर जो भी आया माँ के गर्भ से ही पैदा होकर के आया। नाम चाहे जिनका ले लो, तथ्यों से आँखें कब तक हम मीजते रहेंगे, सत्य को कब तक अस्वीकार करते रहेंगे। सदगुरु कहते हैं यहाँ पर, माटी का किला ये शरीर जड़, शरीर जड़ तो है ही, लेकिन जड़ शरीर में जड़ बुद्धि का ताला लग गया, पत्थर का ताला, जड़ बुद्धि का ताला। जड़ बुद्धि का अर्थ क्या है? क्या सही है, क्या गलत है, इसको समझ न पाना। जड़ बुद्धि का अर्थ अनपढ़ गंवार ऐसा नहीं है। कितने अनपढ़ लोग जो विद्यालय गए ही नहीं, बड़े विवेकी, बड़े समझदार होते हैं, और कितने पढ़े लिखे लोग होते हैं, बड़े बुद्धिमान, लेकिन बुद्धि महाजड़ होती है। धर्म के नाम पर, ईश्वर के नाम पर, भगवान के नाम पर जो कुछ कह दिया जाता है उनमें वे तर्क नहीं करना चाहते, आँख मूंद करके मान लेते हैं, कहते हैं हाँ भाई होगा, भगवान की बात है।
भगवान का नाम ले लो, गुरु पीर का नाम ले लो, ऋषि मुनि का नाम ले लो, धर्म का नाम ले लो, फिर चाहे जितना झूठ बोलो, सब छूट है। सही और गलत की परख न कर पाना, आँख मूंद कर सब कुछ को मानते जाना, यही जड़ बुद्धि है। कबीर साहब के ज़माने में ऐसे लोग तो रहे हैं, आज और ज़्यादा लोग हो गए हैं। जहाँ जाओ देखो, महिमा महिमा महिमा। और इस कुंभ मेले में खाली महिमा की बात, झूठी झूठी कहानियों की बात, कथाओं की बात, डंके की चोट पर कह जा रही, कही जा रही है और लोगों से मनवाया जा रहा है। जनता भी मूढ़ बन करके, सिर झुका करके मानती चली जा रही है। विचार नहीं करना। कभी दिया गया है, विचार करोगे, तर्क करोगे तो नास्तिक हो जाओगे, नरक में चले जाओगे, गुरुद्रोही बन जाओगे, ईश्वर द्रोही बन जाओगे, भय दिखा दिया गया। और ये समझना होगा, जिसकी बात जितनी गलत होगी उतना वो लोगों को धमकाएगा, और जिसकी बात सही होगी वो कहेगा भैया देखो मैं ऐसा कह रहा हूँ, स्वयं सोचो, सही लगे तो मानो, न सही लगे तो छोड़ दो। गलत माल बेचने वाले को भी दुहाई देनी पड़ती है, शपथ खाना पड़ता है। सही माल बेचने का तो भैया मेरा माल सही है, तुम्हें लेना हो लो, देखो परखो। वो तो कहेगा जाओ कसो इसको। लेकिन गलत माल बेचने वाला दस कसम खाएगा, ये बढ़िया माल है, इससे बढ़िया माल होगा ही नहीं, ये सब तमाम कसम। माल ही गलत है तो कसम तो खाना पड़ेगा बेचने के लिए। इसी प्रकार धर्म के क्षेत्र में जिसकी बात जितनी गलत होती है, झूठी होती है, वह लोगों को उतना धमकाता है कि मेरी बात को नहीं मानोगे तो नास्तिक हो जाओगे, गुरुद्रोही बन जाओगे, धर्मद्रोही बन जाओगे और नरक में जाओगे। गुरु स्वयं जड़ बुद्धि का और शिष्यों को भी जड़ बुद्धि का बना रहे हैं। इससे काम नहीं चलेगा। दिमाग की खिड़की को खोल करके रखना पड़ेगा। विचारो, हर बात में विचारो। मेरा हीरा सच्चा है तो मुझे बात किस भय का? मैं तो कहूँगा ले जाओ हीरे को, घर में रख करके ठोको।
और टूट जाए तो समझ लेना कि हीरा कच्चा है, न टूटे तो समझना हीरा सच्चा है। सच्चा हीरा घन से कितना भी ठोको पीटो कभी टूटेगा नहीं, ये हीरे की पहचान है। और टूट गया समझ लो वो हीरा नहीं है, नकली हीरा है, कांच है। लेकिन जिस जो कांच को बेच रहा हो हीरा कह करके, वो तो कहेगा भैया देखो भैया हम ठोकने नहीं देंगे, परख नहीं करने देंगे, अभी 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 ले लो। तो धर्म क्षेत्र में भी ऐसा है, झूठी झूठी बातों को भगवान के नाम पर मनवाया जा रहा है। साहब कहते ये जड़ बुद्धि, आंख मूंद करके किसी की बात को मान लेना ये जड़ बुद्धि है। अब बुद्धि जब जड़ हो गई तब सत्य को समझने का रास्ता बंद हो गया। आखिर निर्णय हम किससे करेंगे? सत्य से ही तो करें, बुद्धि से ही तो करेंगे ना। अब बुद्धि जड़ बन गई, आंख मूंद कर मानने वाली, सोचने समझने की शक्ति नहीं है। तो शरीर तो जड़ है और जड़ जड़ ही रहेगा, लेकिन बुद्धि को भी हम जड़ बना लें, सोचने समझने की सारी शक्ति को गिरवी रख दें, तो फिर सत्य को समझा नहीं जा सकता, सही रास्ता पाया नहीं जा सकता। इसलिए साहब कहते हैं जड़ बुद्धि के मत बनो, सोचो, विचारो, तर्क करो, निर्णय करो और जो सही लगे उससे मानो, सही न लगे उसे छोड़ दो। सोई के बन सोई रखवाला, उसी का जंगल है और वही रखवाला है। उसी का कौन? ये जीव। ये जंगल कौन? घर, ये शरीर, घर, परिवार, मठ, मकान, रुपये, पैसे, जमीन, जायदाद, ये सब एक जंगल है के समान है। जैसे जंगल में जा कर के आदमी भटक जाता है, रास्ता नहीं मिलता, ऐसे ही प्राणी पदार्थ, शरीर, रुपये, पैसे के मोह के जंगल में पड़ करके ये जीव भटकता रहता है और हिफाजत करता रहता है। ये न बिगड़े, वो न बिगड़े, वो न बिगड़े। जीव का ही बनाया मोह का जंगल, उस जंगल को सुरक्षित रखने वाले ये जीव स्वयं है। सुख मान मान करके, अपना मान मान करके जीव चारों तरफ जंगल खड़ा करता चला जाता है और सोचता है कि इससे मुझे सुख मिलेगा, कल्याण में सहायक होगा, उसकी रखवाली करता है। लेकिन कितनी भी रखवाली करें, कितनी भी पकड़ करके रखने की चेष्टा करें, एक दिन इन सबको छूटना है। तब क्या होता है? सोबन देखत जीव डेराना।
अपने ये बाहर और भीतर के जंगल को देख करके जीव भयभीत होता है, शरीर छूट न जाए, परिवार के लोग बिछुड़ न जाएं, नौकरी छूट न जाए, मकान टूट न जाए, रुपये पैसे को चोर चुरा करके ले ना जाए, कोई छीन न ले, भयभीत। एक तो छूटने का भय और दूसरा बंधने का भय। जितना ज़्यादा हमारे मन में मोह होगा उतना छूटने का भय होगा। मोह जितना कम होगा उतना भय कम होगा, चिंता कम होगी। तो जीव अपने ही बनाए मोह के जंगल को देखकर, खाने वाने के जंगल को देख करके भयभीत होता है कि छूटे ना, बिरतने ना पाए, अलग होने ना पाए। और जिनके अंदर कुछ संस्कार होते हैं, कुछ कल्याण की भावना होती है, वह इनको बंधन रूप देकर समझते हैं कि यदि इनमें मैं फंसा तो कहीं मैं बंध न जाऊं। सामान्य लोगों को छूटने का भय, तो सुज्ञ लोगों को बंधने का भय। हर जीव भयभीत है, लेकिन कितना उपाय करें, धीरे धीरे हमारा शरीर गलेगा। कितनी दवाई करें, कितना संयम करें, कितना परहेज करें, कितने भस्म खाएं, कितना रसायन खाएं, शरीर को तो धीरे धीरे गलना है, जर्जर होना है, बूढ़ा होना है, कमज़ोर होना है, एक दिन मिट्टी में मिलना है। परिवार के लोगों का एक दिन वियोग होना है, रुपये पैसे का एक दिन छूटना ही छूटना है। लेकिन हम चाहते क्या हैं? छूटे ना, ऐसे बने रहे एक रस। जो आदमी जहां पहुंच जाता है उसको जो मिल जाता है वो सोचता है सब ऐसे के ऐसे बने रहें। एक रास्ता आदमी चाहता है, लेकिन एक रास्ता है कहाँ? दुनिया का नियम है परिवर्तनशीलता। हर चीज बदल, हर चीज बदल रही है, तो परिवर्तन के भंवर में हम बैठे हुए हैं और चाहते हैं एक रास्ता, स्थिरता, तो संभव कैसे है? और जब बदल, बदलता है सब कुछ तो मन में भय होता है। भय होता है कि ये छूट न जाए तो अब लेकिन एक रस रहे कैसे, स्थायी बने कैसे? तब साहब कहते हैं ब्राह्मण वैष्णव ये कह जाना। जीव ब्राह्मणों के पास जाते हैं, यहाँ ब्राह्मण का अर्थ ब्राह्मण जाति से मतलब नहीं है, पुरोहित, पुजारी, वैष्णव से मतलब किसी प्रकार के भक्त। लेकिन साहब को दोनों को एक समझो, दोनों नाना प्रकार के कर्मकांड में मिथ्या महिमा में उलझे हुए हैं। किसी मत के पुरोहित के पास जाओ, महाराज ये संकट है, वो संकट है, कहेगा कोई बात नहीं, ऐसी पूजा करवा लो, ऐसा कर्मकांड करवा लो, ऐसे ये अंगूठी पहन लो, ये ताबीज करवा लो, और अमुक दिन अमुक प्रकार से ऐसा कर लेना। कर्मकांड में उलझाएंगे आपको। ये नहीं बताएंगे कि ये तो दुनिया की हकीकत है भाई, ये तो होता रहता है, ये एक रास्ता यहाँ कहाँ पर है। यदि किसी प्रकार के कर्मकांड के करने से दुनिया की परिवर्तनशीलता रुक जाती, किसी प्रकार के पूजा पाठ करने से शरीर का रोग मिट जाता, तो कम से कम जो पूजा पाठ कर रहे हैं ना, वो कभी बूढ़े नहीं होते, कभी बीमार नहीं होते। किसी प्रकार के पूजा करने से, किसी भगवान को मनाने से, किसी देवता को मनाने से यदि आदमी मौत से बच जाता तो दुनिया में कोई मरता ही नहीं, कोई गरीब होता ही नहीं। पूजा करें, पाठ करें, कर्मकांड करें, हवन करें, तर्पण करें, नाम जपें, सब करें, लेकिन क्यों? मन की पवित्रता के लिए, मन की एकाग्रता के लिए, मन की शांति के लिए। लेकिन आज मन की शांति के लिए, मन की स्थिरता पवित्रता के लिए पूजा पाठ करने वाले, हवन तर्पण करने वाले, नाम जप करने वाले बिरले बिरले। ज्यादातर लोग तो भौतिक कामना लेकर के ये सब कर रहे हैं। पूजा पाठ को भी बना लिए हैं एक व्यापार, सौदाबाजी। भगवान आप ऐसा करोगे तो हम आपको ऐसा ऐसा चढ़ाएंगे, एक भगवान से भी सौदाबाजी है। ये सौदाबाजी काम नहीं करेगी। दुनिया में तो सौदाबाजी कर ही रहे हो, कम से कम एक जगह तो रखो जहां सौदाबाजी न कर सको। लेकिन आदमी की फितरत, आदमी की आदत, भगवान जिसे भगवान कहता है, परमात्मा भी कहता है, उससे भी सौदाबाजी, वहां भी चालाकी।
जीवन में शांति आएगी कैसे, कल्याण होगा कैसे, दुख से बचोगे कैसे? फिर ये भी कहते हैं लोग, भैया आदमी ये करने से क्या होगा, जो कुछ करता है भगवान करता है, भगवान की इच्छा के बिना कुछ नहीं होता। तो भगवान की इच्छा बिना कुछ नहीं होता है तो भगवान से सौदाबाजी क्यों कर रहे हो? क्या तुम्हारी सौदाबाजी को देखकर, तुम्हारे घूस को पा करके, पूजा पाकर भगवान अपना नियम बदल देगा? पवित्र भावना से आप पूजा करें, पाठ करें, हवन करें, नाम जपें, कथा करें, कीर्तन करें, मंदिर जाएं, मस्जिद जाएं, गंगा नहाएं, सब करें, उनका खंडन नहीं है। धर्म के क्षेत्र में लगने के लिए इनकी आवश्यकता है, लेकिन ये करें क्यों? आंतरिक शुचिता के लिए, मन की पवित्रता के लिए, स्थिरता शांति के लिए, भौतिक समृद्धि के लिए ना करें। सदगुरु कहते हैं कि जब दुनिया की परिवर्तनशीलता को आदमी देखता है, जो चाहता है वह नहीं हो पाता, नहीं चाहता है वह होता है, तो आदमी भयभीत होता है और सोचता है जो जो मैं चाहूं वही वही हो, जो जो मैं न चाहूं वह न हो। तो उपाय क्या है? अपने करने से होगा नहीं। तो नाना मत के पुरोहितों के पास आदमी जाता है और पुरोहित तो बैठे हुए ही हैं कि कोई आए, हम पूजा करें, हमें दक्षिणा मिले। ये समझ लो, पूजा करने से, कर्मकांड करने से आपका दुख मिटे या न मिटे, पुरोहित का पंडित का दुख तो मिटेगा मिटेगा। उनको तो रुपया पैसा मिल गया ना, उनका तो संकट समाप्त। अब आपका संकट बना रहता तो आप जानो। तो ऐसे ही कोई भक्त भी है, भगवान की महिमा गा रहे हैं। तो ये महिमा गाने से काम नहीं बनेगा, कर्मकांड में उलझने से काम नहीं बनेगा। कर्म करो, पवित्र भावना से कर्म करो और जो होता है उसको स्वीकार करें। शरीर बूढ़ा होगा, रोका नहीं जा सकता। प्रिय का वियोग होगा, रोका नहीं जा सकता। अप्रिय का संयोग होगा, रोका नहीं जा सकता। शरीर में बीमारी आएगी, रोका नहीं जा सकता। काल की बलवत्ता बहुत प्रबल है, कुछ रोका नहीं जा सकता। महाराज राम जब जंगल गए तो चौदह साल के वनवास में लक्ष्मण उनके साथ छाया की तरह लगा रहे, एकदम छाया की तरह लगे रहे। वनवास राम का हुआ था, लक्ष्मण का नहीं हुआ था। लेकिन राम की सेवा में लक्ष्मण ने अपने आप को समर्पित कर दिया, बिल्कुल छाया की तरह लगे रहे।
लेकिन काल की प्रबलता, परिवर्तनशीलता ऐसा भयंकर, एक दिन महाराज राम को, उसी लक्ष्मण को देश निकाला देना पड़ा था। जब कहते हैं कि जब काल आया और महाराज राम से कहा कि मैं एकांत में आपसे बात करना चाहता हूँ, लेकिन शर्त यह है कि हमारे और आपके बीच जो बातचीत होगी उसमें कोई ना आए। अब यदि कोई आ गया तो आपके द्वारा उसे मृत्युदंड दिया जाएगा। राम ने कहा ठीक। तो काल और महाराज राम एक कमरे में जाकर बात करने लगे। राम ने कहा, लक्ष्मण तुम पहरे में रहना, कोई आने ना पाए। बातचीत हो रही थी। इतने में आगे दुर्वासा जी कि मुझे मुझे राम से मिलाओ। लक्ष्मण ने कहा, भगवान जो सेवा हो मुझे बताएँ, मैं आपकी सेवा करने चाह रहा हूँ। अभी महाराज राम नहीं मिल पाएँगे, थोड़ी जरूरी काम में बैठे हैं। नहीं दूसरा नहीं, मुझे अभी के अभी मिलाओ, और अभी नहीं मिलाओगे तो पूरे अयोध्या को भस्म कर दूँगा। लक्ष्मण ने सोचा मुझे प्राणदंड मिल जाए अच्छा है, पूरी अयोध्या क्यों भस्म हो। गए महाराज राम के पास। जब पहुंचे तो महाराज राम और काल की बात समाप्त हो गई थी, लेकिन लक्ष्मण शर्त के अंदर आ गए थे। महाराज राम बड़े उदास, लक्ष्मण जैसे भाई को मृत्युदंड, प्राणदंड, अब करे क्या? नियम है, शर्त है, शर्त में बंधे भी हैं। एक और शर्त, एक और लक्ष्मण जैसा प्यारा भाई। तो राजपुरुषों ने, मंत्रियों ने कहा महाराज राम से, महाराज किसी राजपुरुष को देश निकाला दे देना भी मृत्युदंड के समान है। तब महाराज राम ने लक्ष्मण का त्याग कर देश निकाला दे दिया। और फिर लक्ष्मण सरयू में जाकर के प्रवेश कर गए। ये काल की प्रबलता कितनी भयंकर है। महाराज राम को लक्ष्मण जैसे सगे भाई, भाई तो नहीं कि सगे भाई से भी बढ़ करके भाई, उसका त्याग करना पड़ा। तो हमारे अब आपके जीवन में स्थिरता कैसे रहेगी? सब कुछ तो बदल रहा है। उत्तर रामचरितम में प्रसंग आता है, एक चित्रकार ने दीवारों पर महाराज राम की की पूरी जीवनी का अंकन किया था।
जब हो गया तो लक्ष्मण ने कहा महाराज राम से, भैया चित्रकार ने आपकी पूरी जीवनी को दीवारों में अंकित किया है, आप जरा चल करके देखें। महाराज राम सीता को लिए, भाइयों को लिए चले देखने के लिए। देखते देखते वहाँ जब पहुँचे कि जब उन लोगों की शादी हुई थी, बारात जनकपुर से लौट करके अयोध्या आई थी, तो उस चित्र को देख करके महाराज राम रुके और उदास हो गए। और कवि ने महाराज राम से कहलवाया था, जीवस तात पादेश नूतनेदार संग्रहे मातृभिश्चिंतमाना नाम ते ही नो दिशोगता। उन दिनों पूज्य पिताजी जीवित थे, हम लोगों की नई नई शादी हुई थी, माताएँ चिंता कर रही थी कि हमारे बाल बच्चे सुख से कैसे जिएं। आज हमारे वे दिन नहीं रह गए। किसका दिन रह जाता है एक समान? और हम चाहते क्या हैं, सब एक रस रहे। बचने के लिए पूजा पाठ करवाते हैं, नाम जप करते हैं, हवन तर्पण करवाते हैं। साहब कहते हैं ब्राह्मण वैष्णव एक के जाना। ये ब्राह्मणों को, कर्मकांडियों को, भक्तों को एक समान समझो। बस एक जगह कर्मकांड है, एक जगह मिथ्या महिमा है। और कर्मकांड से, मिथ्या महिमा से, नाम जप से संकट नहीं कर सकता। इसके लिए ऐसा सब करो ही मत, किंतु यह सब करो मन की पवित्रता के लिए। जो किसान किसानी करी, उपजय खेत बीज नहीं परी। साहब कहते हैं जैसे कोई किसान खेती करे, बड़ी कमाई करे, बहुत खाद पानी दे और डंठल बहुत बड़े बड़े हो जाएं, लेकिन दाने न पड़े, तो डंठल से क्या मतलब होता है? डंठल बड़े बड़े और दाने बिल्कुल नहीं, तो किसान का, का खेती करना बेकार। डंठल भले छोटे हों लेकिन दाने आए, तब किसान की मेहनत सफल होती है। तो यहाँ से आप कहते हैं जो किसान किसानी करी, उपजे खेत बीज नहीं परी। किसान ने तो खेती की है, मेहनत बहुत की, लेकिन डंठल फसल बहुत उगी भी, बड़े बड़े पौधे हो गए, लेकिन बीज नहीं पड़ा। फायदा क्या हुआ? ऐसे ही नाना मत के गुरुजन प्रचार बहुत कर रहे हैं। इसी देखो, इसी कुंभमेला में हजारों छावनियां लगी हुई है और हजारों संत महात्मा गुरुजन उपदेश दे रहे हैं। हर जगह सत्संग कथा प्रवचन चल रहा है।
साहब कहते हैं, बीज नहीं पड़ी, लेकिन सच्चा बोध, सत्य ज्ञान नहीं हो रहा है। क्यों? कथा में जाकर सुनो, गंगा में नहा लो, ऐसा मोक्ष हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये मोक्ष हो जाएगा, ये हो जाएगा। मिथ्या महिमा, श्रद्धा की बात, महिमा की बात बताई जा रही है। सही बोध कहने वाले बिरले बिरले होंगे। हजारों हजारों लोग आकर के यहाँ कहेंगे भाई हम कुंभ मेला में संगम की पावन धरती पर जाकर के हमने गुरु महाराज से दीक्षा लिया है। दीक्षा तो लिया, सही बोध हुआ कि नहीं हुआ? सच्चा ज्ञान मिला कि नहीं मिला? मन की भ्रांति दूर हुई कि नहीं हुई? यदि मन की भ्रांति दूर नहीं हुई, आत्मबोध नहीं हुआ, सच्चा ज्ञान नहीं मिला, तो दीक्षा लेने मात्र से क्या हुआ फिर? ये प्रचार करने से, उपदेश करने, करने से मात्र से क्या हुआ? यही हो रहा है धर्म के क्षेत्र में। हजारों लाखों लाखों लोग भगत बन गए, लेकिन बोध के नाम पर भटक रहे हैं, क्योंकि गुरुजन भी सच्चा बोध देते नहीं हैं, भटकाने वाली बात करते। भगवान को पुकारो बेटा, भगवान मिलेगा तो बेड़ा पार कर देगा। पूछो गुरु महाराज से, गुरु महाराज आपने आपने भगवान पुकारा है कि नहीं पुकारा है? अब आपका बेड़ा पार हुआ कि नहीं हुआ है? भगवान आपके बेड़ा पार किया कि नहीं किया? गुरु कहते हैं बेटा भगवान बहुत दयालु है, बहुत कृपालु है, सच्चे मन से भगवान को पुकारोगे, एकदम कातर होकर के रो भगवान के लिए, गिड़गिड़ाओ भगवान के लिए, जमीन पर लौट जाओ, निश्चित भगवान मिलेंगे। गुरु महाराज पूछना चाहिए, गुरु महाराज जी आपको भगवान मिला है कि नहीं मिला? आपने रोया कि नहीं रोया है गुरु जी भगवान के लिए? जब आपको इतने दिन हो गए साधु बने, बैराग मार्ग में आए, रोज भगवान की पूजा करें, नाम जप रहे हैं, आपको मिला है कि नहीं मिला है? तो गुरु महाराज गुरु, गुरु महाराज गुस्सा में आ जाएंगे। और जब आपको नहीं मिला तो हमें कैसे मिलेगा फिर? ये मिथ्या महिमा की बात कहने से काम चलेगा? यही है, लोग भगत तो बन गए लेकिन बीज नहीं पड़ा, सच्चा बोध नहीं हुआ, सच्चा ज्ञान नहीं मिला, मन की भ्रांति दूर नहीं हुई, तो फायदा क्या हुआ? और सब समय ऐसा होता रहा है। आवश्यकता है सच्चे बोध की, मन की भ्रांति दूर होनी चाहिए। ये समझ लो, बाहर से भगवान मिलेगा नहीं कोई, बाहर कहीं स्वर्ग नहीं है जहां आपको जाना है, बाहर मुक्ति का कोई धाम नहीं है जहां आपको जाना है। भगवान तो आपके भीतर बैठा हुआ है।
ईश्वरा सर्वभूतानाम हृदय से अर्जुन तिष्ठति। जब गीता में कहते हैं कि गीता भगवान की ही वाणी है तो उसमें क्या कहा गया है? ईश्वरा सर्वभूतानाम हृदय से अर्जुन तिष्ठति। अर्जुन, ईश्वर तो सभी भूतों प्राणियों के हृदय में बैठा हुआ हृदय में बैठा है तो खोजते क्यों हो फिर? कहाँ मिलेगा भगवान? अब मुक्ति का कोई धाम थोड़े है। सारी वासनाओं को छोड़ दो, शेष जो रहेगा वही मुक्ति है। लेकिन ऐसी बात बताने वाले मिलेंगे कहाँ? गुरु महाराज तो चाहते हैं कि हम शिष्यों को भ्रांतियों में डुबाए रहें रहे कर्मकांडों में उलझाए रहें, ताकि हमारी पूजा, हमारी चढ़ोतरी होती रहे बराबर। गुरुओं की चिंता नहीं है कि शिष्यों को सच्चा बोध होता है या नहीं होता है। चिंता यह है हमारी पूजा कितनी चल रही है, चेले हमारे कितने बन रहे हैं। साहब कहते हैं, किसान ने खेती तो की, फसल तो बहुत हुई, लेकिन बीज नहीं पड़ा। नाना मत के गुरुओं ने प्रचार बहुत किया, हजारों लाखों लोगों, करोड़ों लोगों को दीक्षा दिए, लेकिन सच्चा बोध नहीं हुआ। तो बोध नहीं हुआ तो दीक्षा देना बेकार, दीक्षा लेना बेकार। सही बोध होना चाहिए, सही रास्ता होना चाहिए, कोई भ्रांति ना रह जाए, कोई कल्पना ना रह जाए, तब धर्म के मार्ग में लगने का, गुरु की शरण में आने का फल हुआ। यदि नहीं हुआ तो फिर कोई मतलब नहीं होता है। आवश्यकता है हम सच्चे गुरु की खोज करें और उनके पास जाकर के सही बोध प्राप्त करें। सही बोध जब मिलेगा तब हमारा भटकाव दूर होगा, भ्रांति दूर होगी, और तब हम सही रास्ते पर चलेंगे तो अपनी मंजिल तक पहुंच पाएंगे। इसके लिए निर्भय होने की आवश्यकता है। निर्भय होकर के विचार करें। थोड़ी पंक्ति और है, मैं समय पूरा हो गया है, उसको पूरा कर देता हूँ। छाड़ी देहु नर झेली के झेला, बूढ़े दो गुरु और चेला। साहब कहते हैं ये वाणियों का धक्का पेल छोड़ दो। ये अमुक ग्रंथ में लिखा है, अमुक ग्रंथ में लिखा है, अमुक ग्रंथ में लिखा है, अमुक ने ऐसा कहा है, ये प्रमाण देना छोड़ दो। क्या लिखा है यह देखो। इस वाणी के पक्षपात में पड़कर, मोह में पड़कर तो गुरु और चेला दोनों डूब गए हैं।
महापुरुष आदरणीय है, धर्म ग्रंथ आदरणीय है, परंपरा आदरणीय है, सबको आदर दें, सबका सम्मान करें, लेकिन आंख मूंद कर किसी की बात न माने। सबकी बातों पर निर्णय करें, विचार करें और निर्णय विचार से जो सही लगे उसको माने। दुनिया में हो क्या रहा है? हमारे गुरु ने कहा है, हमारे गुरु ने कहा है, अमुक शास्त्र में लिखा है, इतने लोग मान रहे हैं, झूठ थोड़े हो गए। ये कहने से, ये पक्षपात में पढ़ने से काम नहीं बनेगा। इसमें पढ़कर तो नाना मत के गुरु और चेले दोनों डूब गए हैं। तीसर बुरे पारस भाई जिन बंडा है डमा लगाए, साहब तीसरे आधे अधूरे गुरु डूब गए, जिन्होंने दुनिया में अज्ञान और कल्पना की आग लगाई है। ऐसे ऐसे लोग गुरु बन गए हैं जिनके जीवन में न त्याग, न वैराग, न साधु की रहनी, न उत्तम आचरण, न उत्तम चरित्र और न सही बोध। और ऐसे गुरु लोग क्या करते हैं? अज्ञान और कल्पना की आग लगा करके दुनिया को भस्म कर रहे हैं। इसलिए महिमा देख करके चक्कर में ना पड़े, सही परख करें। भूखी भूखी कुकुर मर गयो, काज न एक सियार से भयो। भूख भूख करके कुत्ता मर गया, अर्थात आचरणहीन, रहनीहीन। अनेक प्रवक्ता और गुरु भूख भूख करके मर गए। आचरण के नाम पर शून्य, चरित्र कुछ नहीं, बैराग कुछ नहीं। <coughs> साहब कहते हैं ऐसे प्रवक्ता, ऐसे गुरु कुत्ते के समान केवल भूख रहे हैं, बस काम कुछ नहीं होने वाला है। चरित्र की आवाज होनी चाहिए। जस कथनी तस करनी, जस चुंबक तस ज्ञान। कथनी और करनी में एकता हो तब उस ज्ञान का प्रभाव होता है। जो कायर है, डरपोक है, जो त्याग नहीं करना चाहता, संयम नहीं करना चाहता, मन इंद्रियों को रुकना नहीं चाहता, साहब कहते हैं सियार के समान कमजोर लोग हैं। ऐसे लोग कल्याण का एक भी काम नहीं कर सकते। निर्भय जो होकर चलेगा, साहसी जो बनेगा, मन की वासनाओं के प्रवाह में जो नहीं बहेगा, किंतु उस प्रवाह को जो काट लेगा, कल्याण काम वही कर सकेगा। थोड़ी सी मुसीबत आई, छोड़ दिए भजन, छोड़ दिए भक्ति, छोड़ दिए संयम का मार्ग। साहब कहते हैं ऐसे लोग सियार के समान हैं, लुकते छिपते रह जाते हैं, कल्याण का काम नहीं कर पाएंगे। तो पहली बात यह कि साहसी बने, विघ्न बाधाओं सहने के लिए तैयार रहें और जीवन के आचरण को पवित्र बनाएँ, तब कहना सुनना काम होगा। मुँह बिलाई एक संग कहो कैसे रह जाए। चूहा और बिल्ली एक साथ कैसे रह सकते हैं? चूहा और बिल्ली एक साथ यदि रहते हैं तो बिल्ली तो चूहा को खा जाएगी। बिल्ली के साथ रह करके चूहे का कल्याण कैसे होगा, सुरक्षा कैसे होगी? ऐसे ही माया और जीव, माया और कल्याण एक साथ कैसे होगा? कितने गुरु कहते हैं, भोग करते रहो उसी में योग हो जाएगा। ये जान लो कि मैं शुद्ध बुद्ध अजर अमर आत्मा हूँ। उसके पश्चात चाहे जैसे रहो, चाहे जो करो। ये कहते हैं लोग, आत्मज्ञान हो जाने के बाद ज्ञानी पुरुष सैकड़ों स्त्रियों से भोग करता रहे तो भी मुक्त तो भी मुक्त ही है। ज्ञान के नाम पर धांधलेबाजी, चालाकी, बेईमानी। साहब कहते हैं माया और बिल्ली, माया और ज्ञान, माया और कल्याण एक साथ रहेंगे कैसे? यदि कल्याण चाहते हो, ज्ञान सुरक्षित रखना चाहते हो तो माया से हट करके बचो। साहब ये भी कह रहे हैं कि हस्ती सिंह ही खाए, हाथी सिंह को खा रहा है, सिंह ही हाथी को मार डालता है, लेकिन यहाँ यही हो रहा है। ये जीव सिंह के समान समर्थ, महाबलवान, लेकिन अपनी शक्ति को भूल गया है, इसलिए माया इस जीव को भटका रही है। साहब कहते जागो, माया चक्कर में मत पड़ो, मन के मोह में मत पड़ो, वासना के प्रवाह में मत पड़ो, तब कल्याण होगा। इस पूरी रमणी में साहब कहते हैं, पहली बात यह कहते हैं, तुम्हारा शरीर तो जड़ तत्वों से बना हुआ है, बुद्धि को जड़ न बनाओ, चेतन बुद्धि बनाओ, सोच विचारने वाली बुद्धि बनाओ, हर बात में तर्क करो और जब तर्क से उचित लगे तो मानो, और कहीं पक्षपात में न पड़ो, निष्पक्ष होकर के चिंतन करो। ये विश्वास रखो कि पूजा करने से, पाठ करने से करते कर्म में बदलाव नहीं होगा, जो ऐसा हम, जैसा हम करेंगे वैसे जीवन बनेगा। और मन के जो कुटेव हैं, मन की जो गंदी आदतें हैं, उनसे अपने को बचा करके रखो, सही बोध प्राप्त करो, सही रास्ते पर चलो, तो वर्तमान जीवन भी अच्छा बनेगा और आगे का जीवन भी अच्छा बनेगा, तब परम गति परम कल्याण की प्राप्ति होगी। अपनी वाणी को यहीं पर विराम देता हूँ।